हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक नई वीडियो जो बेस्ड है एम एस एक्सेल के ऊपर। तो दोस्तों एम एस एक्सेल के जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों एक्सेल के ऊपर चलते हैं। दोस्तों एक्सेल ओपन करने के लिए आप लेफ्ट की एक बार प्रेस कर सकते हैं और आपका एक्सेल ओपन हो जाएगा। बट मेरा पहले से ओपन है तो मैं यूँ ही ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों नॉर्मल सी बातें हैं, जो बेसिक इसकी इन्फॉर्मेशन है वो हम जान लेते हैं कि क्या होती है करके, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, जो ये आप शो हो रहा होगा आपको बुक वन एक्सेल लिखा है यहाँ पे। तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों, यहाँ पे इसको कहते हैं दोस्तों टाइटल बार, ठीक है। तो टाइटल बार का मतलब यह है दोस्तों कि अगर हम इस जो भी हम डॉक्यूमेंट्स इस पे बनाते हैं तो उसको हम क्या नाम देते हैं, उसे बोलते हैं टाइटल बार, ठीक है दोस्तों। उससे पहले एक बार और बात कर लेते हैं एम एस एक्सेल के बारे में, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो माइक्रोसॉफ्ट सॉफ्ट एक्सेल दोस्तों होता क्या है वो चीज़ देख लेते हैं। तो दोस्तों आपने पुराने ज़माने में देखा होगा कि कोई भी डाटा अगर हम बनाते हैं तो क्या करते हैं, लाइनें खींचते हैं आड़े तिरछी कुछ, ठीक है। तो कुछ रो खींचते हैं, पंक्तियाँ खींचते हैं, कुछ कॉलम्स खींचते हैं, बिल्कुल हॉरिजॉन्टल। तो क्या है दोस्तों, उसी को उन्हीं का जो मिक्सचर है दोस्तों, उन्हीं का जो कॉम्बिनेशन है, ये देख सकते हैं ए बी सी डी इस तरह से दिया गया है, और ये है कॉलम, और ये वन टू थ्री ये जो दिया गया है ये क्या है, रो हेडिंग्स हैं, रो हैं, ठीक है। तो इनका इनका जो मिक्सचर है मतलब कॉम्बिनेशन है, उसी को उसी में उसको क्या कहा गया है यहाँ पे, एम एस एक्सेल का निर्माण किया गया, मतलब एक वर्कशीट बुक बनाई गई है, ठीक है। तो इस तरह से समझो आप लोग, ठीक है। और ये हमारे लिए काफ़ी लाभदायक होता है, हम कोई भी काम करें, कोई भी डाटा बनाएं तो ये बेहद इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और एक्सेल सीखना भी बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि हर जगह ये काम पे आता है, कोई भी डाटा अगर हम बनाएं, ठीक है। तो ठीक है, बेसिक इन्फॉर्मेशन इसके बारे में जान लेते हैं। तो आइए चलते हैं बुक वन एक्सेल के बारे में, जिसके बारे में बता चुका हूँ एक बार, एक बार और बता दे, बता देता हूँ कि जो भी डॉक्यूमेंट्स हम चाहे बनाएं, चाहे हम कोई स्कूल का बनाएं या कोई ऑफिस का रिलेटेड बनाएं, तो उसको हम जो नेम देंगे तो नेम यहाँ पे डिस्प्ले होगा, शो होगा यहाँ पे, ठीक है। बुक वन के बदले वो आ जाएगा, तो उसी को क्या बोलेंगे, टाइटल बार, मतलब कि इसका नाम क्या दिया जा रहा है, ठीक है। तो दूसरी बात यह है कि इसको कैसे, मतलब जो है यहाँ पे नाम कैसे आएगा वो चीज़ देख लेते हैं। तो ठीक है, इसके बाद एक बार और एक्सेस टूल बार होते हैं ये, ठीक है।
जो है क्विक यहाँ।
क्विक एक्सेस का मतलब होता है कि बिल्कुल फास्ट वर्क करने वाले, इनके बारे में ठीक है अभी काम करके दिखा देता हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे ये फाइल टैब दिख रहा होगा आपको, ठीक है। फाइल टैब के ऊपर क्लिक करके मैं देखता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक विंडो खुल गई है, ओपन हो गई है। यहाँ पे लिखा है ब्लैंक वर्कबुक और बिल स्टेटमेंट, इस तरह से अलग-अलग वो बने पड़े हैं।
ठीक है, यहाँ पे ब्लैंक वर्कबुक है और यहाँ पे बिल स्टेटमेंट की वर्कबुक बनेगी और ब्लड प्रेशर ट्रैकर, ये सब चीज़ें हैं। ठीक है, तो ब्लैंक वर्कबुक और तो ये फाइल टैब से होता क्या है भैया, पहले ये जान लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हम किसी भी जो डॉक्यूमेंट्स को बनाएंगे उसको हम सेव कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इतनी सारी जो है डॉक्यूमेंट्स मैंने रेडी कर रखी हैं अपनी ऑफिशियल। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सेव है और सेव एज है, प्रिंट कर सकते हैं यहाँ से और शेयर कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अब देखते हैं हम बैक आते हैं। ठीक है, पहले इसको एक नाम दे लेते हैं या चलो सेव कर लेता हूँ मैं। ठीक है, इसको एक बार आप लोगों को जो है टूल बार, जो टाइटल बार है, सॉरी टाइटल बार पे जो नेम डिस्प्ले होगा तो वो क्या नेम डिस्प्ले होगा वो देख लेते हैं। तो ठीक है, यहाँ पे दोस्तों डॉक्यूमेंट्स आ चुका है, मैं इस पर सेव करने जा रहा हूँ इसको और तो मैं क्लिक करता हूँ तो ये खुल जाएगा। तो ये आ चुका है दोस्तों और यहाँ पे बुक वन जो नाम लिखा था वही आ गया है। तो इसको हटा के मैं कुछ डाल देता हूँ, ए बी सी डाल देता हूँ, ए बी सी। तो यही नाम जो है ए बी सी रख दिया मैंने इस डॉक्यूमेंट फाइल है जो हमारी यहाँ पे, इसका नाम जो हो गया ए बी सी के नाम से सेव हो गया यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइटल बार पे जो है ए बी सी एक्सेल लिखा हुआ आ चुका है। ए बी सी मतलब एक्सेल के एक डॉक्यूमेंट्स है, ए बी सी नाम से हमने सेव कर दी थी। तो अब देखते हैं जो है क्विक एक्सेस जो है, ये क्विक एक्सेस कैसे काम करता है वो देख लेते हैं। तो ये है यहाँ पे आप देख रहे होंगे सेव कंट्रोल प्लस एस आ रहा है। कंट्रोल प्लस एस से हम डायरेक्ट सेव कर सकते हैं, एक क्विक एक्सेस कर सकते हैं। वैसे ही ये यहाँ पे देख सकते हैं अंडू है, अंडू कांट अंडू लिख रखा है because जब तक हम किसी सेल पे कोई वर्क नहीं करते तब तक ये वर्क नहीं करेगा। और इसी के सामने जो दूसरा है उसे वो रिडू है, वो भी अभी यूज नहीं होगा क्योंकि जब तक हम काम नहीं करेंगे। और ऐसे ही ये है ओपन करने के लिए, यानी कि कोई फाइल अगर हम ओपन करना चाहते हैं एक्सेल की बनी हुई तो उसे हम ओपन कर सकते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट्स को। और सामने है एक न्यू मतलब create in documents, control plus N करेंगे तो एक नया जो है एक नई सीट हमको प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, तो इसके बारे में हम बाद में बात करते हैं। और इसी के सामने है ये साइड में देख सकते हैं आप तीन बटन दिखाई दे रहे होंगे आपको। तो ये क्या चीज़ें होती हैं ये देख लेते हैं। प्रोग्राम विंडो कंट्रोल होता है ये, इससे हम मिनिमाइज कर सकते हैं। पहला वाला जो है ये माइनस दिख रहा होगा, माइनस टाइप का, तो मिनिमाइज कर सकते हैं। मिनिमाइज का मतलब जब इस पर क्लिक करते हैं तो हम विंडो जो हमारा ये प्रोग्राम है ये तो चलता रहता है, बट ये क्या हो जाता है, होम स्क्रीन आ जाती है और ये साइड पे हो जाता है। ठीक है, मतलब इस तरह से। और जो इसका सेकंड जो ऑप्शन है उससे क्या होता है, इससे रिस्टोर हो जाता है। मतलब रिस्टोर कहने का मतलब है कि इससे हम इसका जो साइज़ है, हमारे जो एक्सेल डॉक्यूमेंट्स का साइज़ है उसे हम छोटा या बड़ा कर सकते हैं। देख सकते हैं ऐसे एक बार और क्लिक करेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। और, और जो लास्ट वाला है इसको इस पर अगर हम करते हैं तो इससे क्लोज हो जाएगी फाइल जो है, बिल्कुल क्लोज हो जाएगी, ठीक है। तो इससे अभी क्लोज नहीं करना है क्योंकि अभी हमने सीखना है। तो आगे देख सकते हैं जो इसके नीचे अब एक एक करके नीचे देखते हैं। और ये जो है देखो फाइल टैब के बारे में बता दिया था। होम का मतलब है कि जो एक्सेल है इसका होम पेज, इस होम पेज में क्या क्या होता है। और अगला है इंसर्ट, और ऐसे ही है page layout, formulas, data, review, view, help, इनके अलग अलग पॉइंट्स हैं। तो इनके बारे में हम बाद में बात करेंगे, पहले हम होम पेज आते हैं केवल, ठीक है। होम पर आने के बाद भी हमको कई सारे बटन यहाँ पे मिल जाते हैं, देख सकते हैं बहुत सारे पॉइंट्स हैं यहाँ पे। रैप टेक्स्ट है, मर्ज सेल है, और बाकी सारी अलाइनमेंट्स हैं, फॉन्ट्स हैं, और फॉर्मेट प्रिंटर है, क्लिपबोर्ड पे नंबर्स हैं, स्टाइल स्टाइल्स है, मतलब कि किस तरह से हमने लिखना है, क्या करना है, सेल्स है, सेल्स में हमने कोई इंसर्ट करनी है, डिलीट करनी है, और उसका फॉर्मेट किस तरह से बनाना है, ये चीज़ें हैं। ऑटो सम्स हैं, फिलिंग है, क्लियर है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये क्या है, एक शॉर्टकट्स बटन है, यहाँ पे जल्दी से काम कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, ठीक है, ये रिबन है और उसको काम करते करते धीरे धीरे सब बटन्स को एक साथ सीखने वाले हैं हम लोग, ठीक है। तो आते हैं पहले नीचे की तरफ, तो देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या चीज़ें होती है, देख लेते हैं। ये जो ए बी सी आप लोग देख रहे हैं, ये क्या चीज़ें होती हैं, ये ये कॉलम हेडिंग्स होती हैं, और जो ये वन टू थ्री देख रहे हैं ये रो हेडिंग होती हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे देख सकते हैं ना, ये ये देख सकते हैं, तो यहाँ पे एक नेम बॉक्स होता है। ये क्या होता है, नेम बॉक्स। नेम बॉक्स का मतलब है, हो, पहले ये देख लो, ठीक है। मैं यहाँ पे टच करता हूँ और यहाँ पे ये जो आप देख सकते हैं हाईलाइटेड एरिया देख देख रहे हैं आप, तो हाईलाइटेड एरिया ये बॉक्स को शो कर रहा है ना, जिस बॉक्स पे मैंने रखा है वहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो अब इस ये बॉक्स कौन सा है, कौन सी कॉलम का है और कौन सी रो का है, ये नेम बॉक्स शो करता है उसे, ठीक है। नेम बॉक्स क्या शो कर रहा है, देखो बी लिखा है ना, बी, बी का मतलब है B heading, sorry B column है, क्या है, बी कॉलम है, और चौथी क्या है, रो है, चौथी क्या है, रो है। चौथी रो पे बी वाली हेडिंग, बी वाले कॉलम पे क्या है, ये वाला जो सेल है वो एक्टिवेट है। इसका मतलब क्या है, ये वाला सेल एक्टिवेट। अब मैं अगर चेंज करता हूँ तो यहाँ पे क्या आ जाता है, बी सिक्स आ जाता है। इसका मतलब क्या है कि बी वाला जो कॉलम है और सिक्स वाली जो रो है वो वाला क्या है, सेल एक्टिव है, ठीक है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं। और ऐसे ही ये जो सीट लिखा है यहाँ पे देख सकते हैं, हम नीचे आते हैं, यहाँ पे सीट लिखा है, तो इसी प्रकार से हम कई सीटों का निर्माण इस पर कर सकते हैं, कई सीटें हम यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हम पहली कोई स्कूल के लिए हम कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं, हो सकता है पहले हम रिजल्ट का बना दें, बच्चों के नाम का बना दें, या फिर किसी अदर क्लास का बना दें, ठीक है। इस तरह से हम सीट डेवलप कर सकते हैं और इन सीटों को नाम भी दे सकते हैं कि हम कौन सी बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे रीनेम है दोस्तों, यहाँ पे रीनेम कर सकते हैं और इस सीट को हम सपोज स्कूल के नाम पे बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे एस सी एच ठीक है, इसकी स्पेलिंग डाल लेते हैं ये, ठीक है। इसी प्रकार से इस तरह से इनकी भी डाल सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े तो, और अगर ज़रूरत नहीं है तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। इस तरह से डिलीट करेंगे तो ये अपने आप हट जाएगी, ठीक है। इसी तरह से आप आगे देखते हैं कि इस पर और क्या-क्या फंक्शन है। नॉर्मली नॉर्मली देखते हैं तो यहाँ पे ये स्क्रॉल डाउन दिख रहा होगा आपको, ठीक है, स्क्रॉल बार बोलते हैं इसको, स्क्रॉल बार बोलते हैं। इससे क्या होता है, जब हम इसे ऊपर नीचे करते हैं तो इससे क्या होता है, जितने भी हमारी रो पर आ, काम हुए रहता है तो उन रो को हम आसानी से देख सकते हैं कि कितना वर्क हो रखा है, ठीक है। और वैसे ही ये क्या है, स्क्रॉल एरो है, स्क्रॉल एरो, इसका मतलब क्या है, हम इससे आसानी से हम इसके इसी तरह से नीचे कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ही ये भी एक स्क्रॉल बार है और ये भी क्या है, एक स्क्रॉल रो है, ठीक है, स्क्रॉल रो। तो इससे भी हम क्या क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। सॉरी, स्क्रॉल एरो बोलते हैं, रो कह रहा हूँ। स्क्रॉल एरो दोनों साइड होगी, ऊपर नीचे, ठीक है, इससे ऊपर नीचे आराम से हम कर सकते हैं। और वैसे क्या है, यहाँ पे व्यू पॉइंट है, इससे हम क्या कर सकते हैं, देखो नॉर्मल है अभी, नॉर्मल का मतलब जब कंप्लीट वर्क शीट दिखती है हमको, और सेकंड पे जाते हैं पेज लेआउट, मतलब पेज को डिफरेंट डिफरेंट तोड़ देता है, ठीक है, इसी प्रकार से। और ठीक है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एक और चीज़ रहेगी है, इस पर ज़्यादा डीपली बात नहीं करते, नॉर्मल से स्टार्ट करेंगे और सबको एक एक बार काम करके देखेंगे कौन सा जो है रिबन पे भी देखेंगे कौन सा पॉइंट किस तरह से काम करता है, क्या क्या काम होता है हर चीज़ का, तो इस तरह से देखेंगे। और यहाँ पे देखो जूम लिखा हुआ आ रहा है, आपको दिख रहा होगा, तो इसको जी zoom in and zoom out पे काम करता है ये, ठीक है। बढ़ाएंगे इसको तो क्या होगा, ये जूम हो जाएगा, और अगर इसको माइनस करेंगे तो क्या होगा यहाँ से, ठीक है, जूम आउट हो जाएगा, जो कि लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। इस तरह से कर सकते हैं हम। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो है इसका कंप्लीट जो है थोड़ा बहुत जो भी था यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक। दोस्तों एक चीज़ और रह गई है, देख सकते हैं यहाँ पे जो प्लस पॉइंट दिख रहा है आपको, ये वाला, ये वाला जो प्लस पॉइंट है ये, ये हिल रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये माउस का एक पॉइंटर है, ठीक है। इसको हम माउस को जहाँ हिलाएंगे वहाँ जाएगा ये, ठीक है। इसके आकृतियाँ चेंज हो जाती हैं, आकृति चेंज हो जाती है जब हम क्या होता है, जब हम एक्सेल के ऊपर काम कर रहे हैं तो ये प्लस के रूप में दिखाई देता है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। और अगर हम इसको वर्कशीट से बाहर ले जाते हैं, इस वाली जो वर्कशीट हमारे पास, इससे बाहर ले जाएंगे इस तरह से, तो ये क्या हो जाएगा, एरो के रूप में चेंज हो जाता है, ठीक है। यहाँ लाएंगे तो प्लस और ऐसे ले जाएंगे तो एरो, ठीक है। माउस का पॉइंटर होते हैं दोनों, ठीक है। बस डिफरेंस जो है इसका जो आकार है, मतलब आकृति है, कुछ इमेज इस तरह से होती है। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे इंफॉर्मेशन लगभग लगभग कंप्लीट हुई, तो यहाँ पे वीडियो ऑफ करते हैं हम, और उसके बाद इस पर काम करेंगे, सम, एडिशन जो है मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड, सब कुछ सीखेंगे किस तरह से फार्मूला वाइज करते हैं और किस तरह से इस पर डाटा बनाया जाता है, ठीक है। तो हर चीज़ सीखेंगे और उसके साथ नए नए वीडियो बनाते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम वीडियो ऑफ करते हैं।